नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal Jaipur the pink city channel पर आपका स्वागत करती हूँ। मैं एक ब्यूटिशियन और आयुर्वेद स्कॉलर हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चेहरे के अनचाहे बाल हटाने के लिए मिनटों में असर दिखाने वाला बहुत ही सरल घरेलू नुस्खा। इस घरेलू नुस्खे को हम चार चीजें यूज करके बनाने वाले हैं और वो है चने की दाल, बिना छिलके वाली मसूर की दाल, हल्दी पाउडर और दूध। आपको ये फेस पैक बनाने के लिए एक कटोरी में पाँच चम्मच चने की दाल, पाँच चम्मच मसूर की दाल और एक चम्मच हल्दी पाउडर को जरूरत के अनुसार दूध डालकर रात को भिगोकर रखना है। सुबह इन सभी चीजों को पीस कर पेस्ट बना लीजिए। इस तरह चेहरे के अनचाहे बाल हटाने के लिए बहुत ही बढ़िया फेस पैक बनकर तैयार हो गया है। इस फेस पैक को सुबह नहाने से पहले अपने फेस पर लगा लीजिए। ध्यान रखिए कि इसे आंखों पर, पलकों पर और आईब्रोज पर नहीं लगाना है। आधे घंटे के लिए इसे छोड़ दीजिए। आधे घंटे बाद इस पैक को रगड़ कर उतार लीजिए, लेकिन उतारते टाइम इतना जोर से भी नहीं रगड़ना है कि स्किन पर रैशेज हो जाएं या फिर फेस पर छोटे-छोटे दाने निकल आएं। इस तरह आप देखेंगे कि कुछ ही मिनटों में आपके चेहरे के अनचाहे बाल पूरी तरह से साफ हो गए हैं और इसके साथ फेस पर एक निखार भी आ गया है। ऐसा आपको रोजाना करना है, लेकिन अगर आप वर्किंग वुमेन हैं और सुबह इसके लिए टाइम नहीं दे सकती तो आप इसे शाम को भी कर सकती हैं। दोस्तों, ये तो पक्की बात है कि हम लेडीज के लिए फेशियल हेयर चेहरे पर बदनुमा दाग की तरह होते हैं, फिर चाहे वो गालों के बिल्कुल किनारे पर हो या फिर होठों के ऊपर हो। चेहरे पर यहाँ वहाँ नजर आते हल्के बाल खुद हमारा भी और हमें करीब से देखने वालों का भी नजरिया हमारी ब्यूटी के प्रति पूरी तरह खराब कर देते हैं। चेहरे पर वैक्सिंग या थ्रेडिंग भी हालांकि हम लोग यूज करते हैं, लेकिन ये सब भी उतने अच्छे आइडिया नहीं हैं जितने हम लेडीज चाहती हैं, क्योंकि इन सब तरीकों को यूज करने में स्किन प्रॉब्लम और दर्द से हर बार गुजरना पड़ता है, लेकिन कोई ऑप्शन नहीं होने पर यही करवाना पड़ता है। हम लेडीज से बेहतर ये कौन जान सकता है कि चेहरे के अनचाहे बाल निकालना काफी दर्द भरी प्रक्रिया होती है, क्योंकि शरीर के अन्य भागों के मुकाबले चेहरे की स्किन काफी संवेदनशील होती है। Waxing, threading, tweezing, electrolysis, laser treatment, epilators और हेयर रिमूवल क्रीम जैसे ऑप्शन द्वारा अनचाहे बाल हटाए तो जा सकते हैं, लेकिन इनके साइड इफेक्ट भी हम ही को भुगतने होते हैं। सभी महिलाओं में बहुत थोड़ी क्वांटिटी में पुरुष हार्मोन भी बनता है, जिसे हम टेस्टोस्टेरोन के नाम से भी जानते हैं। लेकिन जब ये किसी महिला में ज़्यादा क्वांटिटी में बनने लगता है तो उसके चेहरे पर और कभी-कभी पूरे शरीर पर बाल आने लगते हैं। ऐसे में अपने डॉक्टर से मिलकर हार्मोन्स की जांच करा लेनी चाहिए। मॉर्निंग वॉक, कुछ देर की एक्सरसाइज, रस्सी कूदना, स्विमिंग करना और साइकिलिंग जैसी कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो आपका मूड भी अच्छा करती हैं, आपका स्ट्रेस भी कम करती हैं, ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल करती हैं, मोटापा भी कंट्रोल करती हैं और हार्मोन्स का बैलेंस भी ठीक बनाए रखती हैं। इसलिए कैसे भी करके अपनी बिजी लाइफ में से अपने लिए कुछ टाइम डेली जरूर निकालना चाहिए और इन एक्टिविटीज़ में से अपनी पसंद की कोई ना कोई एक्टिविटी डेली करनी चाहिए। इससे जब आपकी ओवरऑल हेल्थ अच्छी रहेगी और हार्मोन्स भी बैलेंस्ड रहेंगे तो कई तरह की ब्यूटी प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी। चेहरे पर बाल उगना भी एक ऐसी ही ब्यूटी प्रॉब्लम है जो आपकी ओवरऑल हेल्थ से जुड़ी हुई है। इसलिए अपनी हेल्थ पर ध्यान देकर आप हेल्दी लाइफ के साथ साथ अपनी बेदाग ब्यूटी को भी इंजॉय कर सकेंगी। दोस्तों, मेरी आपसे ये छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखे हुए लाल रंग के बटन को क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आप चैनल सब्सक्राइब कर लें तो ये एक बेल या घंटी का निशान बना हुआ है, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों कि हम जब भी आपकी हेल्प के लिए कोई भी नया वीडियो अपने इस चैनल पर लाएंगे तो आपको उसकी जानकारी फ्री में तुरंत मिल जाएगी और आप हमारा हर नया वीडियो टाइम से देख सकेंगे। आपसे कोई वीडियो मिस नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। दोस्तों, स्किन की और भी समस्याओं जैसे कील मुहासे, चेहरे के दाग धब्बे, चकत्ते, झुर्रियाँ, आंखों के काले घेरे, मुहासों के निशान, सनबर्न आदि के लिए बेहतरीन घरेलू उपचार देखने के लिए आप इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को क्लिक कीजिए। इसके अलावा आप अपनी समस्याएं हमें वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं।
ऐसी ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल इन्फॉर्मेशन देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को फ्री सब्सक्राइब।